सचिन पायलट को लेकर लगातार कयास लगाए जा रहे थे कि सचिन पायलट को राजस्थान में कोई बड़ी जिम्मेदारी मिल सकती है, क्योंकि लोकसभा चुनाव पास में थे। माना यह जा रहा था कि सचिन पायलट को या तो नेता प्रतिपक्ष बना दिया जाएगा या फिर प्रदेश अध्यक्ष की वापस कमान संभाला दी जाएगी। लेकिन जिस तरह सचिन पायलट को छत्तीसगढ़ का प्रभारी महासचिव बनाया गया, उसके बाद अब दौड़ में कई नाम और निकलकर सामने आ रहे हैं। शांति धारीवाल का नाम भी निकलकर सामने आ रहा है, क्योंकि शांति धारीवाल लगातार कद्दावर नेता रहे हैं, सदन में लगातार जो है बीजेपी को घेरते हुए नजर आते हैं। अब सचिन जो है शांति धारीवाल का नाम तो चल ही रहा है, इसके साथ साथ ही अब जो है हरीश चौधरी का नाम भी चल रहा है। बायतू से विधायक हैं हरीश चौधरी और लगातार जो है सक्रिय रहे हैं, जो है दिल्ली में लगातार केंद्रीय नेतृत्व से आला कमान से उनकी ओर से मुलाकात की जा रही है। महेंद्रजीत मालवीय है, उनका नाम भी नेता प्रतिपक्ष की दौड़ पर चल रहा है। इसके साथ साथ ही मुरारी लाल मीणा जो कि लगातार अपने क्षेत्र में सक्रिय रहे हैं, विधानसभा सीट उन्होंने जीत ली है, लेकिन अब अंतिम मोहर आला कमान की ओर से लगानी है। हालांकि आला कमान की ओर से जो है लोकसभा चुनाव को देखते हुए लगातार मंथन किया जा रहा जाती है, समीकरण बैठाने की कोशिश की जा रही है। अनुभव को प्राथमिकता दी जाएगी या फिर युवा चेहरों को प्राथमिकता दी जाएगी, इसको लेकर मंथन किया जा रहा है। लेकिन जिस तरह सचिन पायलट को राजस्थान से दूर कर दिया, यानी कि छत्तीसगढ़ का प्रभारी महासचिव बना दिया, उसके बाद अब ये कयास लगाए जा रहे हैं, पार्टी कार्यालय में भी चर्चा चल रही है, आखिर नया नेता प्रतिपक्ष कौन होगा। कई नाम निकलकर सामने आ रहे हैं, लेकिन बीजेपी ने जिस तरह युवा चेहरे को आगे किया, क्या कांग्रेस युवा चेहरों को आगे करेगी, इसको लेकर भी मंथन किया जा रहा है। हालांकि कांग्रेस जानती है कि अब समय कम बचा है, लोकसभा चुनाव पास में है, जल्दी नेता प्रतिपक्ष के नाम का भी ऐलान करना है। उन्नीस तारीख को सदन भी आहूत होगी, लगातार सदन को लेकर क्या नेता प्रतिपक्ष का चुनाव जल्द कर लिया जाएगा। लेकिन यूँ कह सकते हैं कि जिस तरह अशोक गहलोत और सचिन पायलट दिल्ली में थे, बैठकों का दौर चला था, अब मोहर लग चुकी है, कभी भी जो है नेता प्रतिपक्ष के नाम का ऐलान हो जाएगा। क्या प्रदेश अध्यक्ष के चेहरे पर बदलाव होगा? क्योंकि जिस तरह पार्टी कार्यालयों में चर्चा चल रही है कि अब गोविंद सिंह डोटासरा को कोई बड़ी जिम्मेदारी दी जा सकती है, प्रदेश अध्यक्ष के चेहरे को लेकर भी कयास लगाए जा रहे हैं, कई नाम निकलकर सामने आ रहे हैं। माना यह जा रहा था कि सचिन पायलट युवा चेहरों को साधने में माहिर हैं और युवाओं का मन टटोलने में हमेशा आगे रहे हैं, तो ऐसे में सचिन पायलट को राजस्थान में बड़ी जिम्मेदारी मिल जा मिल सकती थी, लेकिन सचिन पायलट को राजस्थान से दूर कर दिया। अब चर्चाओं का दौर शुरू हो चुका है कि क्या, कौन और कब जो है काला कमान की ओर से फैसला लिया जाएगा। कई नाम, कई चेहरे निकलकर सामने आ रहे हैं, लेकिन अंतिम मोहर आला कमान की ओर से लगाई जाएगी। बहरहाल हरीश चौधरी का नाम चल रहा है, शांति धारीवाल का नाम चल रहा है, ये दो बड़े ऐसे चेहरे हैं जो लगातार कद्दावर रहे हैं, अशोक गहलोत के साथ कंधे से कंधा मिलाकर चल रहे हैं। आला कमान भी समझ चुका था कि मतभेद और मनभेद के कारण कहीं ना कहीं विधानसभा चुनाव हारे हैं, इसलिए सचिन पायलट को जो है छत्तीसगढ़ की जिम्मेदारी दे दी। हालांकि सचिन पायलट टोंक से विधायक हैं और टोंक में उनका दौरा लगातार जारी रहेगा, लेकिन अब किसके नाम पर मोहर लगेगी, इसको लेकर संशय बरकरार है। क्या किसी युवा चेहरे को जिम्मेदारी दी जाएगी, क्या प्रदेश अध्यक्ष के चेहरे पर बदलाव किया जाएगा, इसको लेकर संशय बरकरार है। लेकिन माना यह जा रहा है कि एक से दो दिन के अंदर कभी भी नेता प्रतिपक्ष के नाम पर मोहर लग जाएगी। Basant Pandey, TV nine, Jaipur.